Hey guys, welcome back to my YouTube channel और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो फिर गाइस आज हम देखने वाले हैं क्रिस्टल क्षेत्र विस्फोटन ऊर्जा या फिर क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा, जिसे शॉर्ट फॉर्म में CFSE भी कहते हैं, ठीक है। तो फिर इससे पहले जो है मैंने टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स में किस प्रकार से डी ऑर्बिटल का स्प्लिटिंग होता है गाइस वो मैंने बता दिया है। अगर नहीं देखा है तो फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप लोग जाके देख सकते हैं, क्योंकि ये जो टॉपिक है गाइस केवल उसी से ही रिलेटेड है, है ना। तो फिर चलिए बिना स्किप किए वीडियो पे बने रहिए, आज का हमारा टॉपिक स्टार्ट करते हैं। हम जानते हैं अष्टफलकीय में पांचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी का विपाटन होता है। तीन ऑर्बिटल की ऊर्जा में कमी टी टू जी, दो ऑर्बिटल की एनर्जी में वृद्धि ई जी होता है, ठीक है। तो फिर मैं हमने जब ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स पढ़ा था उसमें हमने क्या पढ़ा था कि जो डी ऑर्बिटल है, है ना, केंद्रीय धातु आयन का जो डी ऑर्बिटल है उसमें स्प्लिटिंग होता है और वो जो है टू पार्ट्स में जो है डिवाइड हो जाता है। फर्स्ट जो है ई जी और दूसरा जो है टी टू जी। ई जी क्या करता है, ई जी में जो है एनर्जी की वृद्धि होती है, जिससे ये जो है उच्च ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का जो है समूह बनाता है। और टी टू जी क्या करता है, आ, कम ऊर्जा वाले, है ना, निम्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का जो है समूह बनाता है। तो फिर उसी को यहाँ पर लिखा है कि जो अष्टफल के संकुल है गाइस उसमें जो है केंद्रीय धातु आयन के डी ऑर्बिटल का स्प्लिटिंग होता है, उसमें जो है तीन ऑर्बिटल जो है कम ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का समूह बनाता है, टी टू जी जिसे कहते हैं, और दो जो है उच्च ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का समूह बनाता है जिसे ई जी कहते हैं, ठीक है। तो फिर उसको लिखना कि जो है टी टू जी में जो है ऊर्जा की कमी होती है और ई जी में जो है ऊर्जा की वृद्धि होती है, ठीक है। तो फिर ये जो है आपको लिखना है। सेकंड देखते हैं गाइस, अविपाटित कक्षकों में धातु का इलेक्ट्रॉन प्रत्येक डी ऑर्बिटल में रहने के लिए जो है समान रूप से स्वतंत्र होते हैं। क्या लिखा है गाइस यहाँ पे, अगर डी ऑर्बिटल का जो है स्प्लिटिंग नहीं हुआ है ना, वो टू पार्ट्स में डिवाइड नहीं हुआ है, तब क्या होता है जो केंद्रीय धातु आयन का जो इलेक्ट्रॉन है, है ना, वो किसी भी डी ऑर्बिटल में जो है रह सकता है। लेकिन जब विपाटन हो जाता है तो क्या होता है, वो जो है टी टू जी और ई जी में बढ़ जाता है। लेकिन जब वो टी टू जी और ई जी में नहीं बटा रहता है तब जो केंद्रीय धातु आयन के जो इलेक्ट्रॉन है वो किसी भी ऑर्बिटल में जो है रह सकते हैं, है ना। बहुत ही सिंपल है गाइस, आप लोग समझ सकते हैं। थर्ड देखते हैं, किंतु विपाटन पश्चात उसमें कम एनर्जी टी टू जी के ऑर्बिटल में रहने की प्रवृत्ति प्रबल हो जाती है। अब ठीक है गाइस, अब स्प्लिटिंग होता है तो फिर वो जो है जो डी ऑर्बिटल है वो टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। पहला तो टी टू जी और सॉरी पहला जो है ई जी और दूसरा है टी टू जी, है ना। और इलेक्ट्रॉनों की प्रवृत्ति क्या होता है गाइस कि इलेक्ट्रॉन जो है पहले निम्न ऊर्जा वाले कक्षकों में प्रवेश करते हैं, है ना। तो फिर यहाँ पर निम्न ऊर्जा वाला ऑर्बिटल कौन सा है, टी टू जी है। तो फिर जो इलेक्ट्रॉन है गाइस वो सबसे पहले जो है टी टू जी ऑर्बिटल में प्रवेश करेंगे, ठीक है। तो फिर वही लिखा है, किंतु विपाटन पश्चात उसमें कम एनर्जी टी टू जी के ऑर्बिटल में रहने की प्रवृत्ति प्रबल जो है हो जाती है, ठीक है गाइस। I hope आप लोगों को इतना समझ आया होगा। अब देखते हैं टी टू जी ऑर्बिटल में धातु इलेक्ट्रॉन के जाने से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है, ठीक है। जब टी टू जी में ऑर्बिटल, टी टू जी ऑर्बिटल में जब जो इलेक्ट्रॉन है वो जाएगा, है ना, केंद्रीय धातु आयन का, तब जो है ऊर्जा का जो है उत्सर्जन होता है। तथा ई जी ऑर्बिटल में जाने से ऊर्जा का जो है अवशोषण होता है, ठीक है। इसे याद रखेंगे, जब टी टू जी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन जाएंगे तो ऊर्जा का उत्सर्जन होता है और ई जी में जब इलेक्ट्रॉन प्रवेश करेंगे तो फिर ऊर्जा का जो है अवशोषण होता है, ठीक है। तो फिर इस प्रकार कुल निष्कासित एनर्जी को जो है क्रिस्टल स्थायीकरण ऊर्जा जो है कहते हैं। तो फिर ये हो गया गाइस हमारा cfse, ठीक है। इस क्रिस्टल क्षेत्र विस्फोटन ऊर्जा नाम से ही स्पष्ट है, जो स्प्लिटिंग होता है गाइस उसके कारण जो ऊर्जा मुक्त होगा उसे ही जो है हम क्रिस्टल क्षेत्र विस्फोटन ऊर्जा कहेंगे, ठीक है। अब इसकी गणना कैसे करते हैं चलिए वो हम देख लेते हैं। चलिए गाइस अब देख लेते हैं कि क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा किस प्रकार से निकालते हैं, है ना, cfse_value. तो फिर गाइस एग्जाम में कई बार आ जाता है कि cfse_value निकालिए करके, है ना। तो फिर हम यहाँ पर जो है दो कंडीशन में निकाल के देखेंगे गाइस। पहला अगर लिगेंड प्रबल है तब देखेंगे और दूसरा लिगेंड दुर्बल है तब, ठीक है गाइस। तो फिर मैंने जस्ट एग्जांपल के लिए यहाँ पे लिया है। अगर आप लोगों को देख लेना है कि कौन सा प्रबल लिगेंड है और कौन सा दुर्बल लिगेंड है, है ना। मैं जस्ट यहाँ पे एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ। तो फिर यहाँ पर हमने लिया है डी ऑर्बिटल, इसमें जो है फोर इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब इसमें स्प्लिटिंग होता है तो फिर ये टू पार्ट्स में जो है डिवाइड हो जाता है। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करें तो फिर ई जी जो है ऊपर चला जाता है और टी टू जी जो है नीचे आ जाता है, ठीक है। ई जी जो है वो उच्च ऊर्जा वाला, उच्च ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का समूह है और T two G, T two G जो है वो निम्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स का जो है समूह है, ठीक है गाइस। आप लोगों को पता ही है कि इलेक्ट्रॉन जो है, इलेक्ट्रॉनों का आ, क्या होता है कि वो जो है निम्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स में जो है पहले ग्रहण करते हैं ना, निम्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल्स में पहले प्रवेश करते हैं। तो फिर यहाँ पर क्या होता है गाइस, जो अगर लिगेंड जब प्रबल होते हैं तो फिर इलेक्ट्रॉन जो है सबसे पहले टी टू जी में जो है प्रवेश करेंगे, ठीक है। यहाँ पूरा फिल होने के बाद जो है वो ई जी में जो है प्रवेश करते हैं, ठीक है। तो फिर जस्ट हमने एग्जाम्पल के यहाँ पे फोर इलेक्ट्रॉन लिया है, तो फिर ये फोर इलेक्ट्रॉन इसमें जो है फिल होंगे, ठीक है। पहला इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, सेकंड यहाँ पे जाएगा, थर्ड जो है यहाँ पे आ जाएगा और जो फोर इलेक्ट्रॉन है पुनः जो है यहाँ पे आएगा, ठीक है। अगर हम आठ इलेक्ट्रॉन की बात करें तो फिर आठ इलेक्ट्रॉन जो है एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ और फाइव वाला यहाँ, फिर सिक्स यहाँ, सेवन यहाँ और एट वाला यहाँ आ जाएगा, ठीक है। अब स्प्लिटिंग होगा तो फिर इलेक्ट्रॉनों का वितरण किस प्रकार से होगा, तो फिर फर्स्ट वाला यहाँ आएगा, सेकंड यहाँ आएगा, थर्ड यहाँ आएगा, फिर फोर यहाँ पे आएगा, और फाइव यहाँ पे आएगा, फिर सिक्स यहाँ पे आएगा। अब इतना फिल होने के बाद जो है गाइस इलेक्ट्रॉन यहाँ आएगा सेवन और यहाँ आएगा एट, ठीक है। तो फिर इस प्रकार से जो है फील होता है अगर लिगेंड जो है प्रबल है तब, ठीक है इस। अब चलिए जो इसका जो वैल्यू है वो किस प्रकार से निकालते हैं वो हम देख लेते हैं। तो फिर यहाँ पर जो है जब मैंने ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स और टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स बताया था तो फिर आप लोगों को बताया था कि जो T two G T two G side का जो एनर्जी है वो ज़ीरो पॉइंट फोर होता है, ठीक है। और जो ई जी साइड का जो एनर्जी है वो zero point six zero point six जो है होता है। और इन दोनों के बीच एनर्जी का अंतर जो है डेल्टा नॉट से जो है हम शो करते हैं, ठीक है। तो फिर ये जो है आपको याद करना पड़ेगा इस, ठीक है, ये वाला जो है वो। और P क्या है गाइस, ये P जो है जो टी टू जी में सॉरी टी टू जी में जो इलेक्ट्रॉन है उनकी संख्या है, ठीक है। और वही मैं Q की बात करूँ तो फिर Q जो है वो ई जी में जो जितने इलेक्ट्रॉन रहेंगे उनकी संख्या है, ठीक है। तो फिर चलिए आप मान रखते हैं, यहाँ पर P का मान जो है फोर है तो फिर यहाँ पर फोर इलेक्ट्रॉन है तो फिर P का मान फोर रखेंगे, ठीक है। यहाँ पर Q में जो है ई जी में जो है कोई भी इलेक्ट्रॉन है तो फिर जीरो रखेंगे। फिर इन दोनों को गुणा करने के बाद जो है, गुणा करने के बाद प्लस करने के बाद जो है हमारा मान आता है minus one point six plus zero delta naught, ठीक है। तो फिर ये आ जाएगा इस हमारा आंसर। इसका जो cfse value है वो है minus one point six delta naught, ठीक है। तो फिर ये इस प्रकार से हो जाएगा अगर लिगेंड प्रबल है तो। अब देखते हैं गाइस अगर लिगेंड दुर्बल है तब, ठीक है गाइस। यहाँ पर जो है लिगेंड दुर्बल रहेगा। जस्ट हमने एग्जांपल के लिए भी यहाँ पे फोर इलेक्ट्रॉन लिया है। जब इसका स्प्लिटिंग होता है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की बात करें तो फिर ई जी ऊपर और टी टू जी जो है नीचे आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर गाइस लिगेंड जब दुर्बल रहेगा तो फिर इलेक्ट्रॉन जो है पहले इसमें जाएगा, फिर उसमें जाएगा, फिर पुनः जो है इसमें आएगा, ठीक है गाइस। तो फिर यहाँ पर फोर इलेक्ट्रॉन है तो फिर फर्स्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, सेकेंड इलेक्ट्रॉन यहाँ, थर्ड यहाँ पे, फोर यहाँ पे, ठीक है। उसी प्रकार अगर हम आठ इलेक्ट्रॉन की बात करें तो फिर आठ इलेक्ट्रॉन में से फर्स्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, सेकंड यहाँ पे आ जाएगा, थर्ड यहाँ पे आएगा, फिर फोर यहाँ पे, फिर सिक्स फाइव यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद सिक्स इलेक्ट्रॉन पुनः यहाँ पे आएगा, सेवन यहाँ पे और एट इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पे आएगा। इस प्रकार से जो है अगर लिगेंड दुर्बल है तो फिर आ, आ, क्या बोलते हैं ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों का जो है भराव इस प्रकार से होता है, ठीक है। अगर लिगेंड दुर्बल है तब, ठीक है, पहले इसमें जाएगा, फिर इसमें जाएगा, पुनः जो है इसमें आएगा, ठीक है। तो फिर इस प्रकार से जो है इलेक्ट्रॉन फील होते हैं अगर लिगेंड दुर्बल है तो। बार बार मैं लिगेंड दुर्बल है और लिगेंड प्रबल है करके क्यों बोल रहा हूँ गाइस, क्योंकि ये जो कंडीशन है आपको याद रखना पड़ेगा, है ना। और आप लोग देख लेंगे कि कौन से लिगेंड प्रबल है कौन से दुर्बल, ठीक है। अब इसकी जो cfse value है वो हम देख लेते हैं, ठीक है। तो फिर सेम वही प्रोसेस है जैसे हमने इसमें किया है, ठीक है। तो फिर minus zero point four P plus zero point six Q delta naught, ठीक है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, तीन है, तो फिर हम यहाँ पे गुणा तीन कर देंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन एक है, है ना, तो फिर क्यू के स्थान पर जो है एक गुणा एक कर देंगे, ठीक है। फिर इन दोनों को गुणा वगैरह करेंगे तो फिर ये आ जाएगा Minus one point minus one point two plus zero point six, ठीक है, और डेल्टा नॉट. इस प्रकार से इसको जब हम प्लस करेंगे तो फिर ये आ जाएगा हमारा माइन प्लस माइनस करेंगे तो फिर minus zero point six delta naught, ठीक है। तो फिर ये हमारा C F S C value निकल जाएगा, ठीक है इस। तो फिर इस प्रकार से जो है C F S C value निकालते हैं। तो फिर I hope आप लोगों को समझ आया होगा कि cfse आखिर होता क्या है, है ना, और निकालना भी इसका वैल्यू किस प्रकार से निकालते हैं वो भी आप लोग सीख गए होंगे। तो फिर चलिए गाइस, अगर आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल हुआ है तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों में भी शेयर करेंगे ताकि उनका भी फ़ायदा हो। सब्सक्राइब करने के लिए फोर्स मैं नहीं करूँगा क्योंकि मेरा सब्सक्राइबर पूरा कंप्लीट हो गया है। और मेरा समझाने का जो तरीका है गाइस आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर उसमें कुछ सुधार चाहिए तो फिर मैं ज़रूर करूँगा ताकि आप लोग का हेल्प हो सके। और thank you guys मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए।